Hello everyone, welcome back to walk a mile with Rohini. आज के इस video में मैं ये artificial nails लगाने वाली हूँ मेरे ओरिजिनल nails के ऊपर। कैसा ये प्रोसेस जाता है चलिए देखते हैं। ये nails को लगाते वक्त क्या डिफ़िकल्टी आती है और क्या tips and tricks हैं, ये सब आज हम डिस्कस करेंगे इस video में।
लेडीज़ क्योंकि सजती हैं, संवरती हैं, हर एक पार्ट का अपना ध्यान रखती हैं, तो I am sure कि आप लोग nails का भी ध्यान रखते होंगे। और क्योंकि मैं इस फील्ड में हूँ जहाँ पे मुझे वीडियो कंटेंट्स हमेशा क्रिएट करने पड़ते हैं, तो मुझे खास ध्यान रखना पड़ता है अपने nails का भी, जो कि कभी कभी मैं रख पाती हूँ, कभी नहीं रख पाती हूँ। घर के काम भी होते हैं, बर्तन भी मांजने होते हैं, तो क्योंकि nails ब्रिटल हो जाते हैं तो वो नेल टूट जाते हैं, अगर नेल पेंट लगाए होता है तो नेल पेंट निकल जाता है, ऐसी सब चीज़ें होती रहती हैं। फिर मैं अगर आप लोगों के सामने आती हूँ और दिखे कि कैसे गंदे से नेल है, नेल पेंट्स हैं, निकले हुए नेल पेंट है, अनइवन से नेल पेंट है, तो बहुत ही इरिटेशन सी होती है। तो इसका ही इलाज मैंने सोचा कि क्यों ना प्रेस ऑन nails, बहुत सारी जगह मैं Instagram पे और यूट्यूब पे देख रही थी, प्रेस ऑन nails हैं, स्टिक ऑन nails हैं, artificial nails, fake nails, जो भी आप बोलना चाहें बोल सकते हैं। तो मैंने कुछ महीनों पहले ही amazon से ये स्टिक ऑन nails मंगाए थे और इनका एक्सपेरिमेंट करना था कि ये कैसे रहेंगे, क्या करना चाहिए इनके साथ में। और क्योंकि मैं परमानेंट नेल आर्ट नहीं कराना चाहती थी, इसकी वजह से मैंने सोचा कि चलो इसको हम ट्राई आउट करते हैं। मैं different different types of nail art करके इनको मैं सजा सकती हूँ अपने nails को, और छोटे चाहिए बड़े चाहिए ऐसे एक अलग अलग ग्रुप्स में रख सकती हूँ। So that was the whole purpose of buying this. अब हम आते हैं इसके डिटेल के बारे में। तो ये amazon से मैंने लिया था और amazon से ये देखिए यहाँ पे करीबन 100 पीसेस हैं इसमें अवेलेबल, 100 पीसेस। और आपकी जो 10 उंगलियां हैं उनके लिए अलग अलग साइजेस के हिसाब से इसमें बने हुए हैं, एक्चुअली कटे हुए हैं ये इस तरीके से आप देख सकते हैं। जैसे ये आ सकता है मेरे इस वाले फिंगर में, रिंग फिंगर में। और जो भी थोड़ा बहुत आप देख सकते हैं कि अगर कहीं आपको लगता है कि फिनिशिंग नहीं हुई है तो बस आपको फाइलर से फिनिश कर लेना है, थोड़ा सा फाइल आउट कर लीजिए। और मुझे इसमें बहुत आसानी हुई है इसको फाइल करने में, बहुत इजीली फाइल हो जाते हैं, बहुत इजीली आप इसको शेप दे सकते हैं। मुझे इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आई। और जो मुझे ऐसा लगता है कि इस तरीके का साइज़ आता है तो इनफ है, मुझे थोड़े लंबे ही चाहिए थे। Medium size, low medium size में ही मेरे यूजुअली कटे रहते हैं nails. और इसके बाद में हर एक शेप साइज़ के हिसाब से दसों उंगलियों के हिसाब से आपको ये मिल जाएंगे nails. तो जैसे अगर ये थंब के लिए है, तो ये इतना बड़ा नेल थंब के लिए आ जाएगा। So it would be easy for you to use it. और इसके साथ में ही इस तरीके का एक ग्लू आता है, बहुत ही अच्छा ग्लू है। इतना सा ड्रॉप डालना है गाइस, ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि मैंने इसको ज़्यादा डाला था और बहुत प्रॉब्लम हुई थी <laughs> nails को निकालने में, आर्टिफिशियल नेल को निकालने में, इसलिए बस थोड़ा सा इसको डालना है। और ग्लू का बहुत ज़्यादा सेंट नहीं है, सेंट है जस्ट लाइक अ रिमूवर, हाँ रिमूवर की जैसे ही है करीबन, या क्विक फिक्स की जैसा ही है इसको। मुझे ऐसा लगता है कि क्विक फिक्स भी यूज़ कर सकते हैं, पता नहीं, I don't know कि क्या इसका फॉर्मूला है। इसमें कॉशन दिया हुआ है, keep out from the reach of children, avoid contact with eyes. हाँ, और नेक्स्ट चीज़ जो आपको लगेगी वो है इस तरीके का नेल कटर, क्योंकि आपके जो ओरिजिनल nails हैं उनको आपको काटने के बाद में ही ये स्टिक ऑन nails स्टिक करने हैं। दूसरी चीज़ मैं यूज़ करती हूँ इस तरीके का एक डबल साइडेड एडेसिव। ये हमने क्यों यूज़ किया है वो आपको आगे वीडियो में पता चलेगा। और इसके अलावा आप लोगों को नेचुरली आपके फेवरेट नेल पेंट्स चाहिए। और बस let's start with the video, कैसे हम लोग स्टिक ऑन nails यूज़ करने वाले हैं अपने nails के ऊपर।
तो जैसे ही आप इस बॉक्स को खोलेंगे आप देखेंगे कि इस बॉक्स के अंदर ऑलरेडी पार्टीशंस करे हुए हैं और इन पार्टीशंस में डिफरेंट साइजेस ऑफ nails डाले हुए हैं। तो जैसे भी आप देखेंगे यहाँ पे मैंने एक नेल उठाया हुआ है, तो अगर मैं इसको देखूँगी कि कौन से फिंगर में ये अप्रोप्रिएटली फिट हो रहा है, तो जैसे मैंने यहाँ पे सबसे छोटा नेल देखा और वो फिट हो रहा है मेरे लिटिल फिंगर में, तो ऐसे ही सारे nails के हिसाब से मैं डिफरेंट साइजेस देख लूँगी और फिर हम लोग उनके ऊपर काम करना शुरू करेंगे। तो ये जो नेल है वो मेरे थंब नेल के हिसाब से है। तो मैंने एक फाइलर लिया है, इनफैक्ट नेल कटर है, उसमें ही जो फाइलर था वही लगा हुआ है। तो उससे मैं शेप दूंगी मेरे इस नेल को। इनफैक्ट जो बेस होता है नेल का उसके में थोड़ा सा शार्प एजेस रहते हैं, तो उनको थोड़ा सा फ्लैटन अप कर लेंगे हम लोग। और बिल्कुल भी ये बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है शार्प है, बहुत ज़्यादा ब्लंट भी नहीं है। तो बस आप लोगों को इस तरीके से फाइल अप कर लेना है जो एजेस हैं, ताकि वो अच्छे से बेस में स्टिक हो जाएं, जैसे यहाँ पे दिख रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि एकदम फिट है, एकदम परफेक्ट है। अब हम दूसरे नेल की तरफ जाते हैं। मैंने अपने दोनों थंब nails रेडी कर लिए हैं। ऐसे ही सारे nails को देखने के बाद में, चूज़ करने के बाद में अप्रोप्रिएट साइज़ जो होगा उसको थोड़ा सा फाइल अप करूँगी और मैं बाकी सारे nails के लिए ये जो nails हैं वो रेडी कर लूँगी।
ओके, सो मैंने सारे nails रेडी कर लिए हैं। इसके बाद में मैंने LE18 का रेड कलर लिया हुआ है और ऑब्वियसली मुझे रेड कलर बहुत ज़्यादा पसंद है, so I just wanted to try these big nails with red colour. उसके बाद में ये जो ग्लू आया हुआ है वो मैं ले लूँगी। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, इन nails को रंगने वाले हैं नेल पेंट से। मुझे ऐसा लगा कि अगर मैं इस नेल को इस नेल पेंट से पेंट करती हूँ तो काफ़ी मेसी हो जाएगा, क्योंकि मैंने अभी अपनी nails के ऊपर इसको स्टिक नहीं किया है। तो मैं क्या करूँगी, मेरे पास आइडिया <laughs> क्योंकि है ही, तो यहाँ पे मैंने ये डबल साइडेड टेप लिया है जो मैंने आप लोगों को पहले बताया। तो इसके ऊपर मैंने यहाँ पे ऑलरेडी स्टिक कर दिए हैं मेरे फाइल्ड अप nails, और यहाँ पे एक नेल है जिसके ऊपर ऑलरेडी सिल्वर कोटिंग चढ़ाई हुई थी मैंने। तो देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, ये थोड़ा सा टेढ़ा हो गया है but otherwise when you will stick वो बहुत अच्छा दिखेगा। इसके बाद में ये एक प्रोटेक्शन हो जाएगी कि आप जब नेल को पेंट करते हैं तो ये कहीं इधर उधर लगेगा नहीं, मेसी नहीं होगा। तो ये आप टिप ज़रूर अपनाइएगा।
ओके, सो ये डबल साइडेड एडेसिव के साथ मैं एक और टिप दे देती हूँ कि जब भी आप रेड नेल पेंट लगाना चाहते हैं अपने nails के ऊपर, तो पहले अगर आप बेस कोट लगाएंगे सिल्वर, तो उसके बाद में एक अलग सा ही बहुत ब्यूटीफुल सा कलर आ जाता है रेड कलर का। आप यहाँ पे चेकआउट करिए, देखिए अलग सा ही कलर आएगा। Definitely use this tip guys. और अगर आप सिर्फ रेड कलर लगाते हैं, जो मैंने यहाँ पे L18 का लगाया है, तो उसका डिफरेंट कलर आता है, और अगर बेस कोट लगाते हैं सिल्वर तो उसके ऊपर आप रेड कलर लगाते हैं, एकदम ही डिफरेंस नज़र आ जाएगा। मैं अभी आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए, ये जो दूसरा वाला नेल है जिसके ऊपर कोई भी बेस कोट नहीं है, उसके ऊपर मैंने जब ये red nail paint, same nail paint है guys, remember that, same nail paint का मैंने कलर लगाया, एक सिंगल कोट में भी वो इफ़ेक्ट नहीं आया है जो बेस कलर जब सिल्वर था उसके बाद में आया था। So always follow this tip. और एक अलग सी शाइन आ जाती है अगर आपका बेस कोट सिल्वर है। सो इसके बाद में मैं सारे के सारे पहले सिल्वर पेंट करूँगी, सूखने के बाद में मैं इनको रेड नेल पेंट लगाऊंगी। यहाँ पे देखिए मैंने सब पे सिल्वर पेंट कर दिया है। इसके बाद में मैं इन्हीं के ऊपर रेड नेल पेंट लगाऊंगी। And look at this creepy thing, कैसा लग रहा है, एकदम से लग रहा है दांतों के ऊपर एकदम लाल खून। बट और यहाँ से देखोगे तो फ्लावर लग रहा है, but look at this, but it's looking so nice and shiny, right?
कितना क्रीपी दिख रहा है ये एक्चुअली। ओके, तो <laughs> ये है हमारे nails और नेल पेंट इनका अच्छे से सूख गया है। अब हम इनको अप्लाई करने वाले हैं अपने nails पे, लेकिन सबसे पहले मैं नेल जो है वो कट कर लूँगी।
Nails cut करने इसलिए भी ज़रूरी हैं ताकि जो फॉल्स nails हैं वो अच्छे से लग सके, नीटनेस आ सके और अच्छा भी है, अदरवाइज़ दो लेयर्स में डर्ट फिक्स हो जाएगी। इसलिए मैंने अपने nails काट लिए हैं and they are looking pretty well. अगर आपको मैनिक्योर भी करना है तो आप वो भी कर दीजिएगा।
ओके, nails कट करने के बाद में हमारा नेक्स्ट स्टेप फॉलो होता है, जो कि है इस तरीके का नेल आप निकाल लीजिए जो डबल साइडेड एडेसिव था उस पे से। और उसके बाद में अगर साइड में कुछ नेल पेंट लगा होगा तो उसको फाइलर के हेल्प से आप थोड़ा स्मूदन अप कर लीजिए, आराम से निकल जाएगा। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं मैं आराम से जो एक्स्ट्रा नेल पे जो पेंट था वो सूखने के बाद में वो जो रहता है साइड में उसको मैंने थोड़ा फिनिश कर लिया है। काफ़ी अच्छा हो जाता है आपका जो नेल है। और उसके बाद में मैं फ़िक्स कर लूँगी इसको अपने नेल के ऊपर जहाँ पे भी मुझे ऐसा लग रहा है कि ये एग्जैक्ट फिट है। सो यहाँ पे ये इंडेक्स फिंगर के लिए अप्रोप्रिएट है नेल, तो यहाँ पे मैं ग्लू डाल दूँगी और बस एक बूंद ही काफ़ी है गाइस, बहुत स्ट्रॉन्ग है ये ग्लू और इससे ज़्यादा डालने की एक्चुअली ज़रूरत नहीं है, अदरवाइज़ ये स्किन के ऊपर आ जाएगा जो कि अच्छा नहीं रहेगा। तो बस ये आप इंडेक्स फिंगर पे कुछ इस 1-2 सेकेंड ही बस दबाने की ज़रूरत है और बहुत अच्छे से ये फिक्स हो जाता है। Oh wow, just look at the length of this nail and it's looking so cool, so nice. Never have I ever <laughs> done this before and it's looking so different right now for me. So बस यही प्रोसेस करना है अपने नेक्स्ट फिंगर्स के लिए। जो भी साइज़ होगा उस हिसाब से आप अपने फिंगर के ऊपर इस नेल को लगा लेंगे, फिक्स कर लेंगे। और just look at this, wow, red, wow wow wow. So here all my fingers are done and they are looking so beautiful in red color. The shape is so beautiful. Guys, यहाँ पे मैं actually voice over इसलिए भी दे रही हूँ क्योंकि मेरा original sound नहीं capture हुआ था। I don't know the technical reason maybe behind it. तो yes, but I am loving my nails looking so pretty. और आप इसके ऊपर कोई भी नेल आर्ट कर सकते हैं, आप जैसा चाहें उनको शॉर्ट कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं, whatever you want to do. तो जैसे यहाँ पे मैंने रेड से पेंट किया है nails को, तो अगले सेट में मैं येलो से कर सकती हूँ, किसी और सेट में मैं किसी और कलर के साथ में पेंट कर सकती हूँ nails को, कुछ शॉर्ट रख सकती हूँ, कुछ ट्रायंगुलर, कुछ स्क्वायर, इस टाइप से मैं खेल सकती हूँ इन फॉल्स fake nails के साथ में। वैसे इतने ब्यूटीफुल से मेरे फिंगर्स हो चुके हैं, हाथ इतने प्यारे दिख रहे हैं, इतने खिले खिले से सुंदर दिख रहे हैं, तो थोड़े से beauty shots of these beautiful से nails बनते हैं ना। सो ब्यूटीफुल, ज़रूर मुझे बताना कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया कि नहीं आया, हेल्पफुल लगा कि नहीं लगा। और ऐसी ही और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लेना मेरे इस चैनल को, और ये वीडियो भी लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। अगले वीडियो आने तक बाय बाय, टेक केयर।